नमस्कार बहुत बहुत सागत है आप सभी का हमारे चैनल पर आज हम गैंगे सभी सिच्षड वीदिवें के बारे में पड़ेंगे एक पहले वीडियो हम देचुकें सिच्षड वीदिवं के लिए लेकिन आज हम सभी इसमें एक ट्रिक के माध्यम से इन विधियों को याद करेंगे बहुत ही आसान ट्रिक है और जैसे कि विभिन परिच्छाओं में सिच्छन विधियां पूछी जाती है तो बहुत ही important विधियों को हमने यहाँ पर रखा हुआ है और उन विधियों के जनक कैसे हम याद करें यह आसानी से याद कैसे हो सकती है इसके लिए हमने एक ट्रिक बनाई है तो पहले हम विधियों को पढ़ लेते हैं कौन-कौन सी विधि जो important है और फिर उसके बाद हम इसकी ट्रिक को पढ़ेंगे तो शुरू करते हैं सबसे पहले नंबर एक पर हमने लिखिए आगमन विधि और आगमन विधि के जनक हैं अरस्तु निगमन विधि इसके भी जनक अरस्तु है यह हम ऐसा याद रखना है कई जगा आपने यह देखा होगा कि निगमन विधी में कहीं कहीं पर प्लेटो लिखा होता है लेकिन प्लेटो गलत है क्योंकि निगमन विधी के जनक अरस्तु ही है ये आपको याद रखना है कहीं कहीं अगर किसी बुक में प्लेटो लिखा हुआ है तो हमने ये चेक किया है ढूना है काफी तो इसमें निग्मन विधी के अरस्तु ही जनक हैं इसके तो इसलिए हम आपको बता दें कि निग्मन और आग्मन दोनों विधी के जनक अरस्तु ही हैं प्रश्णोत्तर विधी के जनक सुक्रात हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट विधी है और चौथ नंबर पर है सम्वाद विधी हमने लिखिए तो सम्वाद विधी के जनक प्लेटो हैं ये चीज याद रखनी है सम्वाद विधी के जनक प्लेटो हैं निगमन विधी के जनक अरस प्रोजेक्ट या योजना विधी को योजना विधी भी कहते हैं योजना सिच्छन विधी तो इसके जनक हैं किल पैट्रिक प्रोजेक्ट या योजना विधी के जनक हैं किल पैट्रिक किंडर गार्डन मोस्ट इंपोर्टन्ट है किंडर गार्डन के जनक हैं फ्रॉबल मार्य मांटे सरी ने मांटे सरी पद्दत की जनक है मांटे सरी पद्दत की जनक मारिया मांटे सरी और डाल्टन विधी के जनक है कुमारी हेलन पार्क हस्ट खेल विधी के जनक है काल्डविल कुक वेसिक सिच्छा प्रणाली के जनक है महात्मा गांधी खोज विधी के जनक हैं आर्मिस्ट्रॉंग खोज विधी को हुरिस्टिक या अनुशंधान विधी भी कहा जाता है और पर्यतन विधी के जनक हैं पेस्टॉलाजी तो ये हमने मोस्ट इंपोर्टेंट जो विधिया हैं जो पेपर में आई भी हैं उन्हीं को उन्हें यहां पर लिखा हुआ है और इन्हीं की ट्रिक बनाई वही है तो अब अगर question सिच्छण विधियां क्या है तो इससे आप समझ सकते हैं थोड़ी सी छोड़ी सी definition है जिस धंग से सिच्छक सिच्छार्थी को ग्यान प्रदान करता है उसे सिच्छण विधि कहते हैं तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं ट्रिक सिच्छण विधियों और उनके जनक को कैसे याद करें कि तो एक ट्रिक है जिसके माध्यम से आसानी से याद रख सकते हैं और यह ट्रिक है अरस्तु आनिने अरस्तु यानि अरस्तु जनक है आनि का मतलब है आ से आगम अरस्तु आनिने यानि आगमन और निगमन विधी के जनक है अरस्तु आनिने ये ब्लू पेंसल लिखा है ये ने साइलेंट है जितनी भी चीजे इसमें ब्लू पेंसल लिखी है वो साइलेंट है और जितनी भी चीजे रेड पेंसल लिखी है वो जनक और विधिया है तो अरस् अरस्तु आनिनी सुप्रश्न का मतलब है प्रश्न विधी के जनक सुक्रात्र प्रश्नोत्तर विधी के जनक सुक्रात्र के साथ प्ले समवाद करके किल योजना बनाई फ्रा किंडर मारिया मांठे डाल को लेकर कुखेल में महाबेसिक आर्म खोज करके पेस्ट परियतन पर जाएं अरस्तु आनिनी जैसा की बताया आनि का मतलब आगमन और निगमन विधी जिसके जनक अरस्तु सू प्रश्न का मतलब प्रश्न से प्रश्न उत्तर विधी जिसके जनक सुक्रात प्ले से प्लेटो और समवाद से समवाद विधी किल से किल पैट्रिक, योजना से योजना विधी, फ्रा से फ्रॉबल, किंदर से किंदर प्रणाली, मारिया मांट यानि मांटे सरी प्रणाली की जनग मारिया मांटे सरी, हेडाल यानि डाल्टन की हेल एन पार्खास्ट, कुक खेल खेल विधी के जनग, काल्डवेल कुक, महा महा से महातमा, वेसिक से वेसिक से चछप्रणाली, आर्म से आर्म स्ट्रॉंग और कोज से खोजविधी, पेस्ट से पेस्टालोजी, और पर्रेटन से पर्रेटनविधी. यह आसाने सी ट्रिक है, आप इसे दो तीन बार पढ़ेंगे, आसानी से याद हो जाएगी. अरस्तु आनिनी सूप्रश्न के साथ पले समवाद करके किल्योजना बनाई फ्राकिंदर मारिया मांठे डाल को लेकर कुख खेल में महा बेसिक आर्म खोज करके पेस्ट पर रेटन पर जाएं अगर आप ये दो तीन बार पढ़ेंगे तो आसानी से ये च्रिक याद हो जाएगी और आपको ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक और सेर जरूर कर दें धन्यवाद साथियो ये आपको हमारा ये वीडियो और अपडेट पसंद आई तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लें और इसी के पास वाले बैल आइकन को जो घंटा का निशान है उसे जरूर प्रेस कर लें जिससे कि आपको हमारे आने वाले नए नए वीडियो की रेगराल नाटिफिकेशन और अपडेट टाइम तो टाइम आपके मोबाइल के नोटिफिकेशन बार में मिलते रहें और कोई भी अपडेट आप मिश्ट नहीं कर पाएं साथियों और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक, कमेंट और शेयर करें धन्यवाद साथियों आपका ये छोटा सा प्रयास हमारे मनोबल में बहुत ज्यादा व्रद्दी करेगा और हमें भैतर से और भैतरीन करने के लिए प्रेरित करेगा धन्यवाद साथियों, जै हिंद, जै भारत